नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, गणेश जी अमंगल हर्ता, विघ्न हर्ता और सुखदाता हैं। गणेश जी जितनी जल्दी नाराज होते हैं, उतनी जल्दी अपने भक्तों से प्रसन्न भी हो जाते हैं। खुश होने पर गणेश जी सभी प्रकार की विघ्न बाधाओं को हर के सुख संपत्ति देते हैं। शास्त्रों में गणेश जी को प्रसन्न करने के व खुश करने के ऐसे ही उपाय बताए हैं, जिन्हें करके गणेश जी के द्वारा आप अपने जीवन को खुशहाली से बन सक, भर सकते हैं और दुख दरिद्रता का नाश कर सकते हैं। चाहे आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा हो, कुंडली में बुध ग्रह अशुभ स्थिति में हो, या फिर आपके द्वारा किए जा रहे कार्यों में आपको सफलता ना मिल रही हो, ऐसी स्थिति में आपको गणेश जी को प्रसन्न करके अपनी हर प्रकार की समस्याओं का समाधान करना चाहिए। दोस्तों, हिंदू धर्म ग्रंथों में और हिंदू संस्कृति में गणेश भगवान को सर्वश्रेष्ठ और प्रथम पूज्य का स्थान दिया गया है। सभी प्रकार की पूजा पाठ व अनुष्ठान आदि में सबसे पहले गणेश जी की पूजा का विधान है। हिंदू धर्म ग्रंथ शास्त्रों में गणेश जी को प्रथम पूजनीय का स्थान दिया गया है। कहा जाता है, भगवान गणेश प्रथम पूजनीय है, वह रिद्धि सिद्धि के दाता है। स्वयं देवता भी अपने सभी कार्यों की, कार्यों को बिना विघ्न के निर्विघ्न पूरा करने के लिए रिद्धि सिद्धि दाता महागणपति महाराज गणेश जी की ही आराधना करते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि स्वयं देवगणों ने ही उनकी पूजा का अग्र विधान बताया है। इसीलिए दोस्तों, अपने सभी कार्यों को निर्विघ्न पूरा करने के लिए, बनते कामों को बिगड़ने से बचाने के लिए गणेश भगवान को निर्विघ्न रूप से पूजा पाठ आदि में, सभी अनुष्ठानों में, वे अपने सभी प्रकार के अच्छे कामों में सर्वप्रथम याद करना चाहिए। वह गणेश भगवान की नित्य पूजा पाठ आदि करना चाहिए ताकि आपका पूरा जीवन ही निर्विघ्न संपूर्ण हो। मान्यता के अनुसार गणेश जी की पूजा न केवल आपके कार्यों में आ रही विघ्न बाधाओं को दूर करती है, बल्कि आपकी सभी मनोकामनाओं को भी पूरा करती है। माना जाता है कि जिस प्रकार से भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए किसी भी विशेष तिथि, वार या फिर विशेष सामग्री की आवश्यकता नहीं होती, उसी प्रकार से भगवान गणेश जी को भी प्रसन्न करने के लिए किसी भी तिथि, वार या विशेष दिन की जरूरत नहीं होती, कोई विशेष वस्तु की जरूरत नहीं होती है। भगवान गणेश जी अपने भक्तों के प्रेम और वात्सल्य से ही बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। थोड़ा सा प्रेम आदि दिखाने से ही, छोटी मोटी पूजा करने से ही गणेश जी इतने प्रसन्न हो जाते हैं कि अपने भक्त की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। दोस्तों, गौरी पुत्र गणेश जी को प्रसन्न करना भी उतना ही सरल है जिस प्रकार से भोलेनाथ को प्रसन्न करना है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही सरल उपाय बताएंगे जिसे करने मात्र से आपके सभी विघ्न कार्य निर्विघ्न पूर्ण हो जाएंगे। सभी बनते कार्य जो बिगड़ रहे थे वह पूर्ण हो जाएंगे और आपकी सभी मनोकामनाओं की आपकी पूर्ति हो जाएगी। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियोज जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। साथ ही दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश, जय माता की, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंग बली लिखना बिल्कुल भी ना भूलें।
दोस्तों, शास्त्रों की माने तो कहते हैं गणेश जी को जो कोई भी भक्त पूर्ण श्रद्धा से कोई छोटी सी चीज भी अर्पित कर देता है तो गणेश जी उसके पूरे जीवन को धन धान्य से भर देते हैं। शास्त्रों में भी गणेश जी को प्रसन्न करके उनसे झट अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करवाने के अनेकों उपाय बताए गए हैं। आज हम आपको उनमें से एक बहुत ही सरल लेकिन प्रभावशाली उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें करके आप भगवान गणेश को प्रसन्न कर सकते हैं। दोस्तों, गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए सबसे सर्वोत्तम उपाय व सस्ता उपाय है दुर्वा अर्पित करना। दुर्वा गणेश जी को इसलिए भी पसंद है क्योंकि दुर्वा के अंदर अमृत मौजूद होता है। दोस्तों, दुर्वा एक प्रकार की घास है जो कि भगवान गणेश जी को अति प्रसन्न प्रिय है। इस उपाय को करने के लिए दोस्तों आपको कहीं पर भी आपको थोड़ी सी दुर्वा घास को लेकर के आना है। इसके बाद आप इसको अच्छे प्रकार से हो सके तो गंगा जल से अन्यथा साफ जल से इसे धो करके साफ कर लें। उसके बाद आप इसे एक कटोरी में रखकर भगवान गणेश जी के मंदिर में जा सकते हैं या फिर अपने घर में ही पूजा कर सकते हैं। एक कटोरी में रखकर भगवान गणेश जी के सामने इसे रख दीजिए। उसके बाद एक मुट्ठी चावल लेकर उस पर दीपक जलाकर सफेद शुद्ध देसी घी से दीपक जलाएं। उसके बाद गणेश भगवान जी को गणेश भगवान जी के मस्तक पर व चरणों पर टीका लगाएं। उसके बाद आपने जो दीपक जलाया है उसको भी टीका लगाएं, अपने मस्तक पर भी टीका लगाएं, साथ ही उस दुर्वा को भी टीका लगा दीजिए। उसके बाद आपको उस दुर्वा को उठा करके भगवान गणेश जी के चरणों में नहीं बल्कि उनके सिर पर या फिर कान पर आपको लगा देना है। अगर आपको तस्वीर आपके पास है, मूर्ति नहीं है, तो आप तस्वीर के ऊपर इसे रख दीजिए। और जब आपका दीपक पूर्ण हो जाए तो आप इस दुर्वा को उठा करके एक लाल रंग के धागे से लपेट दें। लपेटने के लिए आप इसे दुर्वा को पहले या तो लाल रंग के कपड़े में या फिर लाल रंग के कागज में रखकर लपेटें। उसके बाद उसके ऊपर लाल रंग का धागा लपेट दें। इतना मात्र कार्य करने के बाद आप इस दुर्वा को उठाकर अपने घर में मौजूद धन रखने के स्थान पर, पर्स में, तिजोरी में या फिर जहां कहीं भी आप धन रखते हैं वहां पर रख दीजिए। दुर्वा के अंदर इतनी शक्ति होती है जो कि भगवान गणेश को अपनी ओर आकर्षित करती है और भगवान गणेश जी के साथ साथ ये माता लक्ष्मी को भी अति प्रिय होती है। इसीलिए कहा जाता है जहां कहीं भी दुर्वा मौजूद होती है वह स्थान इतना पवित्र हो जाता है कि वहां पर स्वतः ही माता लक्ष्मी व गणेश जी विराजमान हो जाते हैं। इस उपाय को करते ही निर्धन से निर्धन व्यक्ति भी अमीरी की ओर प्रगतित हो जाता है। उसके बने हुए जो भी कार्य हैं उनमें से तरक्की मिलने लगती है और जो कार्य बनते बनते बिगड़ जाते हैं वे कार्य भी बनने लगते हैं। रुके हुए कार्य, अटके हुए कार्य भी पूरे होने लगते हैं। वर्षों से जो धन आपके पास होना चाहिए लेकिन आपको नहीं मिल पा रहा था वह मिल जाएगा। कर्जों आदि से छुटकारा मिलता है। सभी प्रकार की धन संबंधी मनोकामनाएं भी आपकी पूरी हो जाती हैं। अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना हो तो जब हमने आपको अभी उपाय बताया, इस उपाय को करते समय आप हाथ जोड़कर भगवान गणेश और माता लक्ष्मी दोनों का ही ध्यान करते हुए अपनी मनोकामनाएं भी अवश्य बोल दें। उसके बाद आप इस दुर्वा को रख लें। आपके देखते ही देखते आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय श्री गणेश, जय बजरंगबली।